हेलो गाज फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का सो आगत है आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाले हैं कि अगर आप बहुत दिन से परसान है कि मैं अपने फेस्बुक आईडी का जो नाम है उसको कैसे चेंज करें माली जी दोस्तों मेरे फेस्बुक आईडी का नाम पढ़ दे जाए और मैं चाहता हूं पढ़ वेज को हटा कर और कोई और दूसरा नाम रखना तो फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताएंगे कि अपने फेस्बुक आईडी का जो नाम है कैसे चेंज करें दोस्तों इससे पहले मैं एक वीडियो आपको बता चुके हैं फाइनली आप जा के देख सकते हैं मगर बहुत सारा बंदा कमेंट करते हैं कि अब नहीं हो रहा है अब नहीं हो रहा है तो इसलिए दोस्तों फिर से नया अपडेट में मैं बता दिया हूँ कि अगर आपका अभी भी नहीं हो रहा है फेस्बुक एकाउंट का नाम चेंज तो finally इस वीडियो को end तक देखे तभी आप अपने Facebook एकाउंट का नाम change कर सकते हैं तो अगर आप इस चानल पे पहले मरते वाएं तो वीडियो की नीचे एक लाल बला दिखेगा उस पे किली करके subscribe कर दिए और बगल में एक बेल आइकन आएगा उस पे किली करके all प्रेस कर दिए ताके इसी तरह का नौन लेज़िवर वीडियो सबसे पहले आप लोग पा सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सो दोस्तों सबसे पहले अपना फेस्बुक एप्स को अपने प्लेय स्टोर से अपडेट कर लेना है अपडेट करने के बाद अपना फेस्बुक को ओपन कर लेना है Facebook को open करने के बाद simply दोस्तों यहाँ पे देख सकते है सबसे उपर थीरी लाइन पे इस पे किलिक कर देना है इस पे किलिक करने के बाद simply आपको as call उपर करना है as call उपर करने के बाद यहाँ पे एक option है यहाँ पे देख सकते है settings and privacy का इस पे किलिक कर देना है तो चलिए दोस्तों मैं इस पर किलिक कर देता हूँ, इस पर किलिक करने के बाद फिर से एक नया पेज ओपन हो चुका है, नया पेज ओपन होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं सबसे उपर एक option फिर से है, personal information इस पर किलिक कर देना है, तो चलिए दोस्तों मैं इस पर किलिक कर देता हूं इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ है नाम इस पर क्लिक कर देना है तो चलिए दोस्तों मैं इस फिर से क्लिक कर देता हूं इस पर क्लिक करने के बाद कुछ दर वेट करना है और कुछ दर लोडिंग लेगा और कुछ दर लोडिंग देने के वाद यहां पर देख सकते हैं मेरे facebook account का नाम यहां पर देख सकते हैं परवेज और आलम है यानि की first name परवेज है और last name आलम है तो इसको मैं change करके मान लिजे मैं आलम परवेज करना चाहता हूं तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले इसको मैं काट के हटा देता हूं स यहां पर अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं तो मैं पढ़के बता दे रहा है यहां पर लिखा हुआ है if you change your name on facebook you can change in again for 60 दिन यह बता रहा है अगर अभी आप save करते हैं अगर आपका account का जो नाम चेंज नहीं होता है साथ दिन के अंदर अंदर में आपका नाम चेंज हो इस पे क्लिक किने के बाद यहां पे एक password मांग रहा है यहां पे password तो क्वन password देना है तो आपका जो facebook account का password है यहां पे इंटर कर देना है तो चलिए दोस्तों मैं इंटर कर देता हूँ तो दोस्तों मैं अपना पास्बूक इंटर कर दिया हूँ, पास्बूक इंटर करने के बाद यहाँ पे एक option है, save change का इस पे किलिक कर देना है, तो चलिए दोस्तों मैं इस पे किलिक करता हूँ, इस पे किलिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा save हो चुका है, save होने क मैं अपने profile पे click कर लेता हूँ profile पे click करने के बाद यहाँ पे मैं refresh किया और यहाँ पे finally यहाँ पे देख सकते मेरा आलम पड़वेज हो चुका है दोस्तो finally यहाँ पे लाइप पुरूप के साथ मैं आपको देखा दिया हूँ पहले मेरा पड़वेज आलम नाम से था आप आलम पड़वेज कर लिया हूँ तो दोस्तो आप इसी तरह अपने Facebook एकाउंट का जो भी नाम है उसको finally आप चेंज कर सकते हैं पुमीद करता हूँ दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद होगा तो वीडियो को लाइक कर दिजे और चैनल पे नहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दवा दिजे ताके दोस्तो इसी तरह का नॉलेजवल वीडियो सबसे पहले आप लोग पास सकते है तो चलिए दोस्तो फेर नेक्स्ट वीडियो लेकर आते हैं जब तक के लिए बाए